लखनों में रेलवे अधिकारी केले से अधिक प्रात्मित्ता सफाई को देते नजर आ रहें क्योंकि उनका ऐसा मानना है कि केले की छिलके से गंदगी फैलती है और इसी के चलते रेलवे प्रशासन ने यहां चारा बाग रेलवे स्टेशन पर केले की बिक्री पर रोक लगा प्रशासन ने इस बात की भी चेताव ने दिये कि यदि कोई इस नियम को तोड़ते वे पाया जाएगा तो सुझ जुर्मानिस सहीर सक्त कारवाई का सामना करना होगा हाला कि विक्रेता और यात्री इस कदम से खुश नहीं दिखाई दे रहें चारा बाग इस्टेशन पर एक विक्रेता ने कहा कि उन्होंने पिछले 5-6 दिनों से केले की विक्री नहीं की है प्रशासन ने इसकी विक्री पर रोक लगा दी है पहले गरीब लोग केले की खरीदारी करते थे क्योंकि अधिकतर अन्य फल महंगे होते हैं लक्नव और कानपूर के बीच रोजाना रेल गंदगी फैलती है यदि यह सही है तो सोचाले में भी प्रतिवन लगा देना चाहिए क्योंकि सबसे ज़्यादा गंदगी वहीं पैदा होती है वहीं लोगों को कहना कि पानी की बोतले और पैक क्यूए स्नेक्स पर भी प्रतिवन लगाया जाना चाहिए क्योंकि इससे भी झाल, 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 झाल